कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
देश में ओमिक्रोन के पांच सौ अठहत्तर मामले आए सामने, दिल्ली में एक सौ बयालीस, महाराष्ट्र में एक सौ इकतालीस संक्रमित। अमित शाह और कैप्टन अमरिंदर सिंह के बीच बैठक आज, गठबंधन पर तय हो सकता है फॉर्मूला। धर्म संसद में KalicharanMaharaj ने राष्ट्रपिता MahatmaGandhi के लिए कहे अपशब्द, कांग्रेस ने थाने में दर्ज कराई शिकायत। पीयूष जैन के पैतृक आवास पहुंची डी जी जी आई की टीम, नोट गिनने की तीन मशीनें भी लाई गई। आज हिमाचल प्रदेश के दौरे पर रहेंगे पीएम मोदी, मंडी में ग्यारह हजार करोड़ के हाइड्रो प्रोजेक्ट का करेंगे शिलान्यास। नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं उत्तराखंड बुलेटिन की। चुनाव का माहौल चरम पर पहुंचने को है। सभी विपक्षी दलों के नेता तरह तरह के वादे कर जनता को लुभाने में लगे हैं। इसी कड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज एम बी इंटर कॉलेज में आयोजित सभा के जरिए जनता को करोड़ों रुपए की सौगात देने की तैयारी में है। इसके लिए जनप्रतिनिधि और विभागीय अधिकारी युद्ध स्तर पर खाका तैयार करने में जुटे हुए हैं। प्रधानमंत्री चार दिसंबर को देहरादून पहुंचे थे। उन्होंने वहां भी तमाम घोषणाएं की थी। साथ ही पूरे गढ़वाल की इकतालीस विधानसभा सीटों को लेकर माहौल बनाने की कोशिश की। अब मोदी तीस दिसंबर को हल्द्वानी के एम बी इंटर कॉलेज के मैदान से कुमाऊं की उनतीस विधानसभा सीटों को साधेंगे। इस सभा के साथ वो कुमाऊं को बहुप्रतीक्षित योजनाओं की सौगात दे सकते हैं। इसमें जमरानी बांध परियोजना, साथ ही छरग रोड, राज्य और राष्ट्रीय राजमार्ग पुलों के अलावा एम्स का सैटेलाइट सेंटर भी शामिल है। खबर रुड़की से है, जहां सैनी समाज के सम्मेलन में हजारों की भीड़ उमड़ी। इस कार्यक्रम में पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने शिरकत की। सम्मेलन को संबोधित करते हुए हरीश रावत ने कहा कि कांग्रेस शुरू से ही सैनी समाज को अपने साथ लेकर चली है। कांग्रेस सैनी समाज के व्यक्ति को टिकट देकर विधानसभा भेजती है और उनके लिए सैनी समाज को एकजुट होकर कांग्रेस पार्टी के साथ साथ कांग्रेस के बनाए गए प्रत्याशी को भी जिताना होगा। वहीं प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने सैनी समाज को आश्वासन देते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी सैनी समाज के व्यक्ति को टिकट देने का काम करेगी।
और मुझे खुशी है कि आप सब इस समय राष्ट्र और लोकतंत्र को जिस दिशा में चलने की जरूरत है उस दिशा की ओर चल रहे हैं।
मुझे खुशी है कि इतनी बड़ी संख्या में सैनी समाज के लोग यहाँ पर जुटे हैं। कांग्रेस से उन्हें उम्मीदें हैं, कांग्रेस पर उन्हें आशा है, भरोसा है और निश्चित रूप में कांग्रेस पार्टी भी ये कोशिश करेगी कि उनके समाज को हम प्रतिनिधित्व दें और ये चुनौती है उनके सामने। मैं मैंने मन की अंतरतम गहराइयों से उनका आह्वान किया है कि हम प्रेम पूर्वक भ्रातृत्व के रूप में उनके इस प्रेम को स्वीकार रहे हैं, लेकिन इस प्रेम की लाज रखना मैंने उनसे आह्वान किया है और निश्चित रूप में वो संकल्पित हैं कि वो इस बात की लाज रखेंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाली विधानसभा में सैनी समाज का एक निश्चित रूप में कोई न कोई व्यक्ति उनका प्रतिनिधित्व करे। इतना बड़ा समाज है, अग्रणी समाज है, मेहनती समाज है और उन्हें इसका मौका मिलना चाहिए।
सर गोदिया तक आप अपने खोए सम्मान को प्राप्त नहीं कर सकते। वो मेरे पास गए, सैनी जी आप हमें भी दिशा दे दे। तो मैं सैनी समाज के हर गांव में मैंने जाने का काम किया और सैनी समाज के नौजवानों ने, सैनी समाज के बुजुर्गों ने मुझे आश्वस्त करने का काम किया, सैनी जी सैनी समाज को हम खोई हुई विरासत बढ़ाने के लिए और सैनी समाज को मजबूत करने के लिए हम हर तरह से आपके साथ हैं।
खबर कलियर से है, जहां ओम ग्रुप ऑफ कॉलेज में भाजपा के पिछड़ा वर्ग सम्मेलन का आयोजन हुआ। इस सम्मेलन में बतौर मुख्य अतिथि पहुंचे हरियाणा सांसद और राष्ट्रीय उपाध्यक्ष ओबीसी मोर्चा नायाब सैनी। इस दौरान उन्होंने कहा कि पिछड़ा वर्ग भाजपा के साथ है। पिछड़ों के सहयोग से भाजपा जिले की सभी विधानसभा सीटों पर जीत दर्ज करेगी। आगे उन्होंने कहा कि जब पिछड़ा वर्ग आगे बढ़ेगा तभी देश आगे बढ़ेगा।
नहीं, सैनी समाज जो नब्बे परसेंट सैनी समाज भारतीय जनता पार्टी के हक में मत अपना मतदान का प्रयोग करता है और इस बात से सब लोग निश्चिंत रहे। इस बार भी भारतीय जनता पार्टी के हक में ही अपना मतदान करेगा। उसका डाइवर्जन कोई आदमी नहीं कर सकता और ना डाइवर्जन होगा, क्योंकि सैनी समाज बिल्कुल एकदम नीति रीति और अनुशासन में रह के सारे काम करता है। तो सैनी समाज का पूरा मत जो रहता है वो सब जो हमारी भारतीय जनता पार्टी के साथ ही रहेगा।
आगामी दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव है, आज, आज का ये आपका पिछड़ा वर्ग सम्मेलन कितना प्रभावित चुनाव को करेगा, कितना ज, जनता को रिझा पाएगा?
सभी जितने भी हमारे मोर्चे, सभी लोगों का एक एक सम्मेलन भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक विधानसभा के अंदर कर रही है, उसी क्रम में ये हुआ है। और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने तो सत्ताईस परसेंट ओबीसी समाज को जो शिक्षा विभाग में भी आरक्षण दे दिया है। कितना काम उन्होंने किया, जैसे उज्ज्वला योजना, उसका कितना लाभ ओबीसी समाज को मिल रहा है, कन्यादान है कितना ओबीसी समाज को मिल रहा है। तो हमारे ओबीसी समाज के लिए हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार हर समय काम करती रहती है और पार्टी हर समय उसके लिए कटिबद्ध रहती है और काम करती है। उसी के सापेक्ष इस बार जो ओबीसी समाज और ज़्यादा बढ़ चढ़ कर हमारी भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट करेगा और जो हम लोग विजय हासिल करेंगे।
भारतीय जनता पार्टी का पिछड़ा वर्ग मोर्चे का विधानसभा के सम्मेलन हो रहे हैं। आज इस जिले में तीन सम्मेलन थे, एक हम ज्वालापुर विधानसभा में करके आए, दूसरा ये है, तीसरे के लिए मैं रानीपुर विधानसभा में जा रहा हूँ।
जैसे कि दो हज़ार बाईस में चुनाव आ रहे हैं, उसमें किस तरह का इसका प्रभाव पड़ेगा सर?
दो हज़ार बाईस के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को जनता के सब वर्गों का समर्थन है, इसलिए अलग अलग वर्गों के सम्मेलन भी हो रहे हैं। ये पिछड़े वर्ग का था, अनुसूचित के सम्मेलन हो रहे हैं, सैनिकों के सम्मेलन हो रहे हैं, युवकों के सम्मेलन हो रहे हैं।
खबर चमोली के जोशीमठ नगर से है, जहां पर तमाम संस्थाओं को लेकर नगरपालिका सभागार में स्थानीय लोगों ने बैठक की, जिसमें जोशीमठ की कई स्थानों पर पड़ी दरारों, बिजली, पानी की समस्या को लेकर चर्चा की गई। इस मौके पर स्थानीय लोगों ने कहा कि इस मामले को लेकर जोशीमठ की जनता सड़कों पर उतरेगी। अगर उनकी इन समस्याओं का समाधान नहीं किया गया तो जोशीमठ की जनता बड़ा आंदोलन करके चुनावों का बहिष्कार करेगी।
ये काफ़ी दिनों से उठा रहे हैं कि इस पूरे इलाके में जोशीमठ क्षेत्र है, इसमें जगह जगह लोगों के घर मकानों में दरार पड़ रही है, भू धसाव हो रहा है, ज़मीन खिसक रही है और लोग उसको लेकर के परेशान हैं। उसको लेकर पूर्व में भी हमने ज्ञापन दिया, बयान दिया और आज जो है उसको लेकर के पूरे जोशीमठ क्षेत्र के लोगों की एक बैठक हो रही है, जिसमें आपने देखा कि बैठक में सैकड़ों लोग आए हैं और इस बात को लेकर के लोगों में बहुत चिंता है, भय है, कभी भी लोगों के मकान जा सकते हैं। जबकि कुछ लोगों का तो ये कहना है कि उनके मकान लगभग टूट चुके हैं।
और मिट्टी के ढेर के ऊपर ही बसा हुआ है। निरंतर इसमें लगातार इसमें बड़ी बड़ी परियोजनाएं इसके नीचे से बन रही हैं, बड़े बड़े हाईवे यहाँ से कट रहे हैं, यहाँ बाईपास का निर्माण की यहाँ पर प्रक्रिया गतिमान है। निसंदेह रूप से जो भी निर्माण कार्य हो रहे हैं इनकी इनकी वजह से जोशीमठ लगातार पूर्व से ही धंसता आ रहा है। आज से पच्चीस तीस साल पहले से ही जोशीमठ धीरे धीरे धंसा हो, हो, इसमें हो रहा है। एक हमारा नीचे विष्णु ये बद्रीनाथ पैदल मार्ग एक हमारा सेमा गाँव है जो पूर्ण ध्वस्त हो चुका है। उसके विष्णु प्रयाग से आपने मारड़ी पुल तक देखा होगा, पूरा क्षेत्र बहुत तेज़ी से नीचे को खिसक रहा है। हमारे वहाँ पर पंद्रह बीस परिवार रहते थे, आज सब सब वहाँ से वहाँ से उठ के चले गए हैं। वो पूरा क्षेत्र आज धंसा हो चुका है। अभी हमने देखा है अठारह उन्नीस जो अक्टूबर की बारिश हुई थी उसमें बहुत तेज़ बारिश बारिश हुई थी, उसमें काफ़ी नुकसान हुआ है। किंतु उस बारिश के बाद उस बारिश के पंद्रह दिन बाद जब कोई बारिश नहीं हुई थी, मौसम साफ होने के बाद हमारा एक क्षेत्र छावनी बाजार जो गांधीनगर वार्ड में आता है उसमें लगभग पच्चीस तीस मकान बहुत तेज़ी से दरारें आ रही हैं।
उत्तराखंड में मौसम ने करवट बदल ली है। प्रदेश भर में दिन भर बादलों के डेरे के बीच चार धाम में जमकर बर्फबारी हुई, जबकि मसूरी और नैनीताल में बर्फ की फाहें गिरी। इस बीच प्रदेश के ज्यादातर इलाकों में पिछले चौबीस घंटे में तापमान में तीन से चार डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में अगले चार दिन पहाड़ी जिलों में बारिश बर्फबारी के आसार बने रहेंगे। इससे मैदानों में ठंड से ठंड में इजाफा हो सकता है और ताजा पश्चिमी विक्षोभ के हिमालयी क्षेत्र में सक्रिय होने के कारण उत्तराखंड में मौसम का मिजाज बदल गया है।
बाजपुर में पूर्व जिला पंचायत सदस्य कुलविंदर सिंह के नेतृत्व में सर्वधर्म समाज के सैकड़ों महिलाओं और पुरुषों मंडी में एकत्र हुए। सैकड़ों लोगों के हाथों में काले झंडे, यशपाल आर्य वापस जाओ के नारे लगाए। नारे लगाते हुए काफिला गुरुद्वारे से होते हुए मेन रोड पर जमकर नारेबाजी हंगामा करते हुए राम भवन धर्मशाला में जा पहुंचा। जब जनता ने हाथों में काले झंडे लेकर लिए हुए काफिलों को देखा तो लोग कहने लगे कि ये ऐतिहासिक विरोध है। कुलविंदर सिंह किंदा के काफिले के आगे भारी संख्या में पुलिस फोर्स चल रही थी। सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस फोर्स तैनात की गई थी। राम भवन धर्मशाला में सभा को कई दिग्गज किसानों और राजनीतिक व्यक्तियों ने संबोधित किया। साथ ही सभी का एक ही कहना था कि बाहरी विधायक नहीं चाहिए, हमको स्थानीय विधायक चाहिए। पूर्व जिला पंचायत सदस्य कुलविंदर सिंह किंदा ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि ये तो मामूली सा एपिसोड है, अभी तो इससे बड़ा एपिसोड आगे चलकर होना है जो कि बाकी है। उन्होंने कहा कि बाजपुर विधानसभा क्षेत्र की जनता स्थानीय विधायक की मांग कर रही है। उन्होंने मीडिया से रूबरू होते हुए कहा कि बाजपुर क्षेत्र की जनता इस बार किसी भी कीमत पर दल बदल नेता को बर्दाश्त नहीं करेगी।
जब से ये कांग्रेस में आया है, जनता ने इसको कहा कि हमारी बातचीत को तुम छोड़ दो, तुमने बहुत इसको सींचा है और बहुत नाराज है लोग, भाई तुम गुंडागर्दी कर रहे हो, कभी कांग्रेस में, कभी बीजेपी में, कभी कांग्रेस में। दल पलटू नेता है, इसको गद्दार समझ लिया है बाजपुर की जनता ने, उसको माफ़ नहीं करेगी किसी कीमत में भी। अब इसने ठेका थोड़ी ले रखा है कि इसने जन्म भर का, ये कहता है मेरी कर्मभूमि है। अरे भाई हमारी तो जन्मभूमि है, तू कर्मभूमि वाला कहाँ से आ गया भाई तू? सब लोगों की, सब लोग स्थानीय लोग हैं यहाँ के, यहाँ का विधानसभा के लोग सारे लोग आए हुए हैं, हर गाँव में से आए हुए हैं। हमारी उसमें भूमिका ये है कि लोगों की आवाज़ हम, जनता की आवाज़ यहाँ तक पहुँचा रहे हैं। हम ये, हमको ये क्या।
खबर लक्सर से है, जहां घर से स्कूल जाने के लिए निकली एक नाबालिग छात्रा को दो युवकों ने जबरन गाड़ी पर बैठाकर अपने गांव ले गए और दोनों युवकों ने छात्रा के साथ गैंगरेप किया। घर पहुंचकर पीड़ित छात्रा ने आप बीती अपने परिजनों को बताई, जिसके बाद उसके परिजन लक्सर कोतवाली पहुंचे और दोनों आरोपियों के खिलाफ तहरीर देकर पुलिस से कार्रवाई की गुहार लगाई। वहीं कोतवाली कोतवाल यशपाल सिंह बिष्ट ने कहा कि नाबालिग छात्रा से दो युवकों की ओर से उसकी अश्लील फोटो वायरल करने की धमकी देकर गैंगरेप किया गया। फिलहाल पूरे मामले में जांच की जा रही है।
शेखर गुज्जर। सुबह नौ बजे के लिए स्कूल के लिए निकली मैं घर से, तो पुल के नीचे मिले मेरे को। उन्होंने कहा चल तेरे को स्कूल तक छोड़ते हैं। मैंने कहा नहीं, मैं अपने आप चली जाऊंगी। जबरदस्ती बिठाया कि क्या चल चल, मैंने कहा कोई नहीं चल छोड़ दे स्कूल तक। स्कूल तक नहीं, सेठ पुल ले गए।
सेठ फोन ले जाके घर में ले गए वो, वहीं पे उन्होंने जबरदस्ती करी मेरे साथ।
कितने लोग थे?
दो।
बालिग बालिका है, स्कूली छात्रा है। इसके साथ दो युवकों के द्वारा उसके अश्लील फोटो वायरल करने की धमकी देकर गैंगरेप किए जाने का मामला प्रकाश में आया।
आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर जहां भाजपा, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी सड़कों पर उतरकर शक्ति प्रदर्शन करने में लगी है, वहीं उत्तराखंड क्रांति दल ने भी चुनाव को लेकर कमर कस ली है। भले ही ऋषिकेश में मौसम ठंडा रहा हो, लेकिन उत्तराखंड क्रांति दल ने सैकड़ों बाइक सवार कार्यकर्ताओं के साथ जन समर्थन रैली निकाली। रैली से मौसम में राजनीतिक गर्माहट पैदा हो गई। रैली ऋषिकेश विधानसभा क्षेत्र के छिद्रवाला से शुरू होकर श्यामपुर I D P L होते हुए ऋषिकेश के इंद्रमणि बडोनी चौक पहुंची, जहां उत्तराखंड के गांधी कहे जाने वाले इंद्रमणि बडोनी की मूर्ति पर माल्यार्पण कर उत्तराखंड क्रांति दल ने चुनाव मैदान में उतरकर अपनी जीत का दावा किया।
उत्तराखंड में जो है इस समय कार्यकर्ताओं में बहुत जोश है और ऋषिकेश में तो बहुत ही ज़्यादा जोश में दिखाई दे रहा है और इस बार जो है उत्तराखंड क्रांति दल की सरकार बनने वाली है। हमारे पास भू कानून है, पलायन जैसे मुद्दे हैं, शिक्षा को लेकर, स्वास्थ्य को लेकर और तमाम तरीके के हमारे जो मुद्दे हैं उन्हें लेकर हम जो है पब्लिक में जा रहे हैं। ऋषिकेश के विधानसभा जो है विधानसभा जो अध्यक्ष इस समय बीजेपी के हैं, उनके साथ हमारा कोई कंपटीशन नहीं है, ना बीजेपी का, क्योंकि हम एकदम उनके एजेंडे से भी हमारा एजेंडा ऊपर है।
उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।